सरकारी कमपनी MMTC यानि मैटल, मिंडल एंड ट्रांसपर्ट कॉर्परेशन ने पाकिस्तान, चाइना और अफगानिस्तान से प्याज के इंपोर्ट के लिए सरकार से निवीदा यानि की टेंडर की मांग की है जिसका महरास्ट के किसानों ने कडा ग्रोध किया है अब हम आपको बताते हैं क्या है पूरा मामला हमारे देश का किसान कोई फसल उगाता है जिसका उसको बजार में सही दाम नहीं मिल पाता तो किसान नुकसान में जाता है फिर किसान दुवारा फसल करने के लिए किसी साहुकार या किसी बैंक से करज लेता है और फिर उसका दुवारा से न National Crime Record Bureau के हिसाब से, भारत में Farmer Society Rate में महारास्ट सबसे नंबर बन पर है, और जो खबर हम आपको बताने वाले हैं, वो भी महारास्ट की ही है. खबर ये है कि महारास्ट के सौाबी मानी सेथकारी विभाग, जिनको नहीं पता कि सौाबी मानी सेथकारी क्या है, वो जान लीजिए, कि ये एक किसान यूनियन है, जो कि महारास्ट और कोलापुर में आपरेट होती है, जैसे कि हमारे उत्र पृदेश के मुजफ़ा नगर औ की फसल हमारे यहां डेड़ से दो महीने में कटने वाली है आप उसे बाहर से क्यों इंपोर्ट कर रहे हैं प्यास खरीफ की फसल है जिसे अपरेल मई में बो कर नवंबर दिसंबर में काटा जाता है वहीं उन्होंने सवाल पूछा कि क्या हम पाकिस्तान से भी गैर गुजरे ह क्या आपकी दुस्मनी हमसे पाकिस्तान से भी जादा है जो आप हमसे ना लेकर पाकिस्तान से प्यास मागा रहे हैं वहीं एपी एमसी यानि एगरिकल्चर प्रोड्यूस मार्किट कमेट्टी के अद्यक्ष्ण कहा कि सरकारी कंपनी MMTC के इस फैसले से किसानों को बड़ा न जिसका उन्हें अपना सही दाम नहीं मिलेगा वहीं दूसरा यदि माल लिया जाए कि किसान अपनी फसल को बेकने में जल्दबाजी नहीं करते हैं आराम से बेकते हैं तो उसके भी दो पड़ि नाम हैं पहला कि या तो उनकी फसल रखे रखे खराब हो जाएगी या फिर ज MMTC का कड़ा व्रोध कर रही है जिस तरह नैशनल दस्तक SCST, OBC और Minority के वाज उठाता है उसी तरह किसान भी हमारे देश का नागरिक है जिसका हमारे देश को बनाने में उतना ही योगदान है जितना की किसी राजनिता और किसी कारुबारी का बीरो रिपोर्ट नैशनल दस्तक नैशनल दस्तक को देखने वालों से अपील है कि वह नैशनल दस्तक के सपोर्टर फर्म को भड़ें ताकि हम सीधे आप से जूर सके